दोस्तों, इंडियन मार्केट में काफ़ी electric scooter अवेलेबल है, लेकिन काफ़ी ऐसे कस्टमर है जो होंडा की officially electric scooter trusted brand की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, इसके लिए रुके हैं। जब होंडा की electric scooter आएगी तभी हम इसको लेंगे। तो दोस्तों, अगर आप भी रुके हो तो ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि होंडा की जो electric scooter रहेगी एब्सोल्युटली अदर electric scooter से तो बेस्ट रहने ही वाली है। एंड इसके ऊपर अभी जो है रेगुलरली अपडेट आना शुरू हो चुके हैं। कुछ दिन पहले इन्होंने ट्रेडमार्क भी किया था, जो कि दो तीन बार हो चुका है। तो आप अप्रोक्सली बोल सकते हो कि होंडा अपने electric scooter को प्रोसेसिंग में लेकर आ रही है। और दोस्तों, होंडा की जो सीईओ है उन्होंने भी कंफर्म किया था कि हम 2023 के लास्ट तक, मतलब इसी एक दो महीने के अप्रोक्सली होंडा की अपकमिंग electric scooter के बारे में अपडेट डालेंगे और 2024 के फर्स्ट क्वार्टर में होंडा की फर्स्ट electric scooter को हम लॉन्च करने वाले हैं। रिसेंटली एक्टिवा जो आईसी इंजन में आती है उसके लॉन्च इवेंट में ये बातें शेयर की थी। पहले ही होंडा की electric scooter आने वाली थी, लेकिन नए गवर्नमेंट्स की रूल्स की वजह से, नॉर्म्स की वजह से इन्होंने थोड़ा सा डिलाई किया है। लेकिन आप इसके लिए गाइस रुके हो तो आपका इंतजार खत्म होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, हंड्रेड परसेंटली आप बोल सकते हो कि दूसरे electric scooter से तो बेस्ट रहेगी ही रहेगी। मेन इसकी जो बैटरी की परफॉर्मेंस है एंड बैटरी का जो लाइफ है वो तो मैं कहता हूँ कि इंडियन मार्केट में जो भी ब्रांड प्रोवाइड करती है electric scooter में बैटरी, उससे तो काफी अच्छी बैटरी आपको इसमें देखने को मिलने वाली है। और इसमें आपको सिंगल बैटरी और डुअल बैटरी का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो 10 साल तक के लिए तो आपको नो टेंशन रहना है बैटरी के लिए। अगर सिंगल Range की बात करें तो 140 किलोमीटर तक सिंगल बैटरी में Range देखने को मिल सकती है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट ज्यादा है तो डुअल बैटरी वाले आप ले सकते हो 280 किलोमीटर की। अदरवाइज आपको इसमें जो स्वैपिंग बैटरी का भी ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। जहां पर भी इनकी बैटरी स्टेशन अवेलेबल है वहां पर आप जो है कुछ ही सेकंड में फुल चार्जिंग वाली बैटरी ले सकते हो एंड आपकी राइड जो है कंटिन्यू कर सकते हो। एंड काफी वेबसाइट पर हमने चेक किया तो ये आपको इन्फॉर्मेशन आपके स्क्रीन पर दिख रही होगी Range के बारे में, और भी कई सारी बातें ये शेयर कर रही है। ट्रेडमार्क भी इनकी तरफ से आ रहे हैं। सो इंटरेस्टिंग तो रहने ही वाली है ये भी। तो यार बात आती है मेनली प्राइसिंग के बारे में कि इसकी प्राइसिंग क्या रह सकती है। तो गाइस देखो यार, प्राइसिंग कम ज्यादा हो सकती है बट आपको क्वालिटी मिलेगी वो दूसरे electric scooter से तो काफी अच्छी मिलने वाली है, ट्रस्टेड ब्रांड मिलने वाला है। सो एब्सोल्युटली प्राइस थोड़ी ज्यादा भी रहेगी तो भी चलेगा, लेकिन इसकी जो लाइफ है वो नंबर वन आपको इंडियन मार्केट में honda electric scooter की रहने वाली है। सो ज्यादा वेट करने की गाइस जरूरत नहीं है, दो तीन महीने के अप्रॉक्सली आपको इसके काफी अपडेट आना शुरू हो सकते हैं। आने वाले टाइम में कुछ ही महीनों में होंडा की तरफ से ऑफिशियली लॉन्च डेट भी रिवील हो सकती है। सो आपको क्या लगता है कि होंडा की जो अपकमिंग electric scooter होगी उसका लुक कैसा रहेगा, एक्टिवा जैसा रहेगा जो आईसी इंजन में है, नए लुक के साथ देखने को मिलेगी? कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताइए। एंड आपको कौन सा अच्छा लुक लगेगा कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताइए। सो गाइज काफी कस्टमर बोल रहे थे कि यार होंडा की electric scooter लेनी ही है। सो अभी तक के लिए यही इन्फॉर्मेशन है। जल्दी आपके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में भी अगर कुछ अपडेट आता है तो सबसे पहले शेयर करने की कोशिश हम करेंगे ही करेंगे।